कौन थे शालिग्राम? क्यों होती है तुलसी के साथ शालिग्राम का विवाह? आखिर क्यों रखना पड़ा था भगवान विष्णु को जालंधर का रूप? तुलसी ने क्यों दिया था भगवान विष्णु को पत्थर बनने का श्राप? भगवान को पत्थर बनते देख पूरे संसार में हाहाकार क्यों मची? Hello friends, welcome back to my channel Archana Jha Choudhary's blog. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि तुलसी और भगवान शालिग्राम का विवाह क्यों होता है। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं वीडियो को। सनातन धर्म में tulsi vivah का एक विशेष महत्व है, क्योंकि कार्तिक मास भगवान विष्णु का सबसे प्रिय मास माना जाता है। इस मास में भगवान विष्णु चार महीने के बाद योग निंद्रा से जागते हैं। शास्त्रों में कहा गया है कि कार्तिक मास में tulsi vivah का विशेष महत्व है। कार्तिक महीने के शुक्ल पक्ष की ekadashi तिथि को देव उठौनी ekadashi भी कहा जाता है। इस दिन tulsi vivah का पर्व मनाया जाता है। इस साल दो हज़ार तेईस में tulsi vivah तेईस नवंबर गुरुवार को मनाया जा रहा है। माना जाता है कि देवउठौन एकादशी के दिन भगवान विष्णु चार महीने बाद योग निद्रा से जागते हैं। इस दिन को देव उठौनी एकादशी, प्रबोधनी ekadashi भी कहा जाता है। देव उठौनी एकादशी के दिन चतुर्मास की समाप्ति होती है। इस दिन भगवान विष्णु और तुलसी माता का विशेष पूजा होती है। विशेष पूजा करने से दाम्पत्य जीवन में खुशहाली आती है। दिवाली के ग्यारहवें दिन बाद पड़ने वाला ekadashi बहुत ही खास है। यह कार्तिक मास का ekadashi है। इस ekadashi को देव उठौनी ekadashi भी कहते हैं। भगवान छह महीना पहले सो जाते हैं, यानी कि भगवान विष्णु छह महीना पहले सोए हुए थे और आज के दिन भगवान विष्णु को जगाया जाता है। इसीलिए इस दिन को देव उठौनी ekadashi भी कहा जाता है। देव उठौनी ekadashi को गंगा स्नान करने का बहुत ही महत्व है। महिलाएं, पुरुष, बच्चे सभी भारी संख्याओं में गंगा जी के किनारे पहुंचते हैं, स्नान करते हैं, दान करते हैं। यह दिन बहुत ही खास माना जाता है। आज ही के दिन शालिग्राम एंड तुलसी की विवाह होती है, तो यह tulsi vivah का दिन भी कहा जाता है। कौन थे शालिग्राम? क्यों होती है तुलसी के साथ इनका विवाह? यह सवाल हम सब के मन में अक्सर आता ही रहता है। इन सवालों का जवाब लेकर मैं आई हूँ। शुरू करती हूँ वीडियो। पुराणों में लिखा है कि माता तुलसी के पति जालंधर थे, बहुत ही अत्याचारी थे। संसार के लोगों पर बहुत ही अत्याचार करते थे। ऋषि मुनि को बहुत ही मारते थे, पीटते थे, तड़पाते थे। कोई भी हवन या धार्मिक कार्य को नहीं होने देते थे। यहाँ तक कि भगवान विष्णु को भी जालंधर ने कई बार ललकारा और युद्ध में हराया।
जालंधर की पत्नी तुलसी थी और तुलसी बहुत ही धार्मिक नेचर की थी, भगवान विष्णु की भक्तन थी। वो हमेशा ही भगवान विष्णु की जाप करती थी, पूजा पाठ करती थी। इससे भगवान उनसे बहुत ही प्रसन्न रहते थे। एक दिन तुलसी ने भगवान विष्णु जी की तपस्या की और वर मांगा, मेरे पति कभी भी हारे नहीं, उनकी कभी मृत्यु न हो। भगवान विष्णु बहुत ही दयालु हैं, अपने भक्तों की पुकार जरूर सुनते हैं और उन्हें वरदान भी देते हैं। उन्होंने तथास्तु कह दिया। तब से जालंधर को इस बात का पता चला और वो और भी घमंडी और भी अत्याचारी हो गया। भगवान विष्णु ने तुलसी से कहा था कि जब तक तुम मेरी पूजा करती रहोगी तब तक तुम्हारे पति को कोई मार नहीं सकता है, उसे कोई भी हानि नहीं पहुंचा सकता है। इस बात से जालंधर बहुत ही घमंड में रहता था और भी ज्यादा अत्याचार करने लगा। पूरे संसार में हाहाकार मचा रखा था। इस बात से देव लोग बहुत ही परेशान रहते थे, किस तरह से जालंधर को रोका जाए। जब ही जालंधर युद्ध करने के लिए जाता था तो उनकी पत्नी तुलसी भगवान विष्णु की पूजा करने बैठ जाती थी और भगवान विष्णु ने उन्हें वरदान दिया था कि जब तक तुम मेरी पूजा करोगी तुम्हारे पति को कोई छू नहीं सकता, कोई मार नहीं सकता। इस बात को लेकर देवलोक में भी चिंता थी। एक दिन भगवान शिव ने कहा कि हे विष्णु, अगर आप जालंधर को नहीं रोकेंगे ये पूरे संसार को नष्ट कर देगा और पूरे संसार में अत्याचार ही रह जाएगा। तब सब लोगों ने मिलकर उसका हल निकाला। जब भगवान शिव ने भगवान विष्णु से कहा कि जब जालंधर युद्ध के लिए जाएगा उस वक्त आपको तुलसी को पूजा करने से रोकना होगा। उस वक्त आप जालंधर का रूप धारण करके वहां पहुंच जाइए और तुलसी को पूजा करने से रोकिए। इस वक्त जो है जालंधर का वध किया जा सकता है। और ऐसा ही हुआ। भगवान जालंधर का वेश धारण कर जब जालंधर युद्ध के लिए गया उस बीच उनके घर पहुंच गए। जालंधर को देखकर तुलसी को लगा कि आज युद्ध नहीं हुआ, मेरा पति लौट आए हैं। वो पूजा से उठ गई। भगवान विष्णु तुलसी से प्रेम करने लगे। इससे उसका पवित्रता जो था वो भंग हो गया और उस वक्त जालंधर का शक्तिहीन हो गया और उससे जालंधर मारा गया। जब भगवान शिव ने जालंधर का सर काटा तो जालंधर का सिर तुलसी के गोदी में आके गिरा और कहा कि तुलसी, मेरे साथ धोखा हुआ है, हमारे साथ धोखा हुआ है। यह जो व्यक्ति तुम्हारे सामने है वो वही है जिसकी तुम दिन रात पूजा करती हो। यह भगवान विष्णु है या छलिया है। इतना कहकर उसका प्राण छूट गया। और इस वक्त भगवान विष्णु अपने रूप में आ गए। भगवान विष्णु को देखकर तुलसी क्रोधित भी हुई और दुखी भी हुई। तुलसी ने कहा कि हे प्रभु, मैं आपकी इतनी पूजा करती हूँ, खुद को आपकी भक्तिन मानती थी, लेकिन आपने मेरे साथ पत्थर जैसा व्यवहार किया है, तो आप सदा के लिए पत्थर हो जाएं। श्राप देते ही भगवान विष्णु पत्थर हो गए और भगवान विष्णु के पत्थर बनते ही देवलोक में हाहाकार मचने लगा, पृथ्वी पर हाहाकार मचने लगा कि अब क्या होगा, सृष्टि के रचयिता ही पत्थर बन गए हैं तो अब इस जगत का क्या होगा, कैसे कल्याण होगा।
इस स्थिति में जो है माता लक्ष्मी तुलसी के पास आई, उनके पैरों पर गिरी और कहा कि मेरे पति को माफ कर दो इस जगत के कल्याण के लिए। उन्होंने जो भी किया वो इस जगत के कल्याण के लिए ही किया। तुम्हारा पति बहुत ही अत्याचारी हो गया था, इस जगत में बहुत ही हाहाकार मचा रखा था, पूरे संसार को परेशान कर रखा था, संसार में केवल पाप और अधर्म को फैला रहा था। इस कारण भगवान विष्णु को ऐसा करना पड़ा। वो तुम्हारे भक्ति से बहुत प्रसन्न भी थे और तुम्हें अपना भक्त मानते हैं, बट उनको यह खेल, यह लीला अपने संसार की, अपनी सृष्टि की रक्षा के लिए करना पड़ा है, उन्हें माफ कर दो। भगवान लक्ष्मी की काफी प्रार्थना करने पर देवलोक भी तुलसी से कहने लगे कि हाँ माते, भगवान विष्णु को माफ कर दीजिए, उनके जो नेचुरल रूप है उनमें उन्हें वापस ले आइए। इन सब के प्रार्थना से तुलसी माता ने जगत के कल्याण के लिए भगवान विष्णु को फिर से उनके नॉर्मल रूप में ले आए और खुद जालंधर के साथ सती हो गई। इसके बाद भगवान विष्णु ने खुद को एक पत्थर के रूप में समाहित करते हुए विष्णु जी ने कहा कि आज से तुलसी के बिना मैं कोई भी प्रसाद ग्रहण नहीं करूंगा, कोई भी प्रसाद स्वीकार नहीं करूंगा। इस पत्थर को शालिग्राम के नाम से जाना जाएगा और इस पत्थर को तुलसी के साथ ही पूजा जाएगा। तभी से तुलसी और शालिग्राम को एक साथ रखा जाता है, पूजा किया जाता है। जब भी भगवान विष्णु का पूजा होता है, पाठ होता है, तो उस प्रसाद में तुलसी जरूर डाला जाता है। अगर आप तुलसी नहीं डालते हैं तो भगवान विष्णु उस प्रसाद को स्वीकार नहीं करते हैं। भगवान विष्णु का भक्त हनुमान जी हैं। हनुमान जी भी तुलसी के पत्ते के साथ ही प्रसाद को स्वीकार करते हैं। सूर्यदेव भी भगवान विष्णु का ही रूप है, तो उनको भी तुलसी के पत्ते से ही भोग लगाया जाता है। तो इस तरह से भगवान विष्णु के जितने रूप हैं सभी भगवान को प्रसाद में तुलसी डालकर ही भोग लगाया जाता है। अगर आप भगवान श्री रामचंद्र जी को भोग लगाते हैं तो उन्हें भी तुलसी डालकर भोग लगाया जाता है। भगवान विष्णु के एक सौ आठ अवतार हैं और उन सभी अवतार में तुलसी का भोग लगाया जाता है। तभी भगवान विष्णु उस प्रसाद को स्वीकार करते हैं, ग्रहण करते हैं। तभी से तुलसी और शालिग्राम का जो रिश्ता है पवित्र है, अटूट है। इन दोनों को एक साथ पूजा जाता है और कुछ जगहों पर भगवान शालिग्राम और तुलसी जी का विवाह भी होता है। तो यही थी तुलसी और शालिग्राम के विवाह की कहानी, यही थी। इसी कारण से इन दोनों भगवान को एक साथ पूजा जाता है, इनका विवाह होता है। देवउठौन एकादशी पर भगवान विष्णु जागते हैं, तो इसे देव उठौनी एकादशी भी कहा जाता है। पूरे भारत में बड़े ही धूमधाम से देवउठौन एकादशी मनाया जाता है। तुलसी और शालिग्राम के विवाह का एक संकेत होता है कि आज के दिन से विवाह का जो शुभ डेट होता है वो निकलता है। पहले तुलसी और शालिग्राम का विवाह किया जाता है, इसके बाद आम जनता में शादी विवाह किया जाता है।
तो भक्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो, समझ में आई हो, तो इसे लाइक शेयर जरूर कीजिए, फ्रेंड्स एंड फैमिली तक जरूर पहुंचाइए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।